जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे एओसी ट्रेडमैन और फायरमैन के भर्ती देखने जाने के लिए भर्ती सेंटर पे आप लोगों को कौन-कौन से Document लगेंगे, वो सारे Document के लिस्ट इस वीडियो में आप लोग बताने वाला हूं। अगर इनमें से एक भी Document अगर आप लोग का कम रहता है तो आप लोग को वहां पे भर्ती देखने नहीं दिया जाएगा, मतलब कि रनिंग आप लोग को नहीं करवाया जाएगा, एग्जाम में बैठने का मौका नहीं दिया जाएगा, तो यानी कि आपका सारा चीज़ बर्बाद हो जाएगा जितना भी आपने मेहनत किया है। तो अभी जो जो Document बता रहा हूँ अगर आपके पास नहीं तो अभी ही बनवा लो, नहीं तो बाद में जाके बहुत पछतावा आप लोग करना पड़ेगा। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा, जिनसे कि वो भी अगर नहीं बनवाए होंगे तो वो Document बनवा लेंगे। अंत में हम डिस्कस करेंगे कि अगर आप लोग का Admit Card अभी तक नहीं आया तो आप लोगों को क्या करना चाहिए। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने रहिएगा। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए क्या क्या Document आप लोगों को लेकर जाना है। मैंने नोटिफिकेशन इंग्लिश में था, मैंने हिंदी में कर दिया कि बच्चे अच्छे से समझ सके। सबसे पहले देखो कि उम्मीदवारों को रैली स्तर पर निम्नलिखित दस्तावेज लाने चाहिए। पहला देखो कि पहला दस्तावेज आप लोगों को क्या होगा। यहां पर बोला है कि विधिवत चिपकाए गए नवीनतम पासपोर्ट आकार के फोटो के साथ ई Admit Card की प्रिंट आउट प्रति, ठीक है। यानी कि सबसे पहले आप लोग को ना मेरे भाई क्या करवाना है, आप लोग का जो भी Admit Card रिलीज हुआ है, Admit Card निकला है, उसका प्रिंट आउट आप लोग को निकलवाना, दो निकलवा लेना आप लोग के लिए सही रहेगा, ठीक है। और उस पर जो फोटो होगा ना वो हाल फिलहाल का फोटो होना चाहिए, ठीक है। तो अगर वो फोटो है तो ठीक है, नहीं तो Admit Card में जो फोटो चिपका रखे हो ना वो भी फोटो चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। तो ये फोटो चाहिए। उसके बाद दूसरा चीज यहाँ पर एक नोटी, नोटिस किया गया, यहाँ पर आप लोग देखना कि ई Admit Card की अनुमति नहीं है क्योंकि रैली साइट पर मोबाइल की अनुमति नहीं है। बहुत ऐसे कैंडिडेट है जो कि दिखाएंगे कि वहां पे जाके सर मेरे मोबाइल में Admit Card है, तो वो मान्य नहीं होगा। अगर वैसा लेके जाते हो तो आप लोग को ऐसे ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को निकलवा के ही Admit Card का प्रिंट आउट लेकर जाना है, ठीक है, सबसे पहला बात। दूसरा हम बात करते हैं यहां पर देखो कि मूल फोटो पहचान, जिसमें कि आप लोग Aadhaar card, voter ID card, passport या केंद्र सरकार या राज्य सरकार या पीएसयू या पैन कार्ड या रक्षा मंत्रालय द्वारा जारी किए गई, मतलब कोई भी एक जो हो, या भूतपूर्व सैनिक डिस्चार्ज बुक द्वारा जारी किया गया सर्विस आईडी कार्ड या मतलब कि कोई भी अन्य पहचान पत्र जो कि केंद्र सरकार या राज्य सरकार द्वारा जारी की गई होगी, ठीक है। तो एक आप लोग को मूल पहचान पत्र कहने का मतलब कि आइडेंटिटी मतलब कि कार्ड आप लोग का होना चाहिए। जैसे कि सबके पास आधार कार्ड नॉर्मल सबके पास होता है और दूसरा पैन कार्ड सबसे सबके पास होता है। इनमें से कोई एक ही लगेगा, या तो आप अपना आधार कार्ड रख लीजिए या तो पैन कार्ड रख लीजिए। आधार कार्ड अच्छा रहेगा, आप लोग आधार कार्ड अपना रख लीजिएगा। पहला Admit Card, दूसरा आप लोग अपना आधार कार्ड रख लेना है। उसके बाद अगला देखिए, अगला जो आप लोग का Document लगेगा, देखो कि यहां पर है मूल अंक पत्र के साथ मूल मैट्रिक प्रमाण पत्र, यानी कि दसवीं के दोस्तों आप लोग का लगेगा क्या चीज मेरे भाई, अगला जो Document है वो दसवीं का मार्कशीट, दसवीं का क्या मेरे भाई मार्कशीट और दसवीं का सर्टिफिकेट जो कि तीन साल बाद आता है, आप लोगों को पता होगा। पहले मार्कशीट तो तुरंत मिल जाता है जब पास होते हो, लेकिन सर्टिफिकेट तीन साल बाद आता है, जिसमें कोई नंबर वंबर लिखा हुआ नहीं होता, बस फर्स्ट डिवीजन करके लिखा हुआ होता है। मार्कशीट में आप लोग का नंबर्स होते हैं। तो ये दोनों चाहिए मेरे भाई, दसवीं के मार्कशीट भी चाहिए, दसवीं के सर्टिफिकेट भी चाहिए। उसके अलावा आप लोग दसवीं का और क्या चीज़ रख सकते हो मेरे भाई, दसवीं का आप लोग रख सकते हो मेरे भाई स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, ठीक है, एसएलसी आप लोग रख सकते हो, ठीक है, एसएलसी आप लोग दसवीं का रख लेना, ठीक है। ये आ, ये भी मांग सकता है, हो सकता है तो, लेकिन इसमें नहीं है, लेकिन आप लोग रख लीजिएगा एसएलसी, ठीक है। तो ये चीज़ इतना रख लीजिएगा। आप देखो अगला यहाँ पर क्या लिखा गया है कि मूल प्रमाण आ, मूल अनिवार्य शिक्षा योग्यता प्रमाण पत्र यदि मैट्रिक के अलावा या अन्य इस योग्यता की मूल मार्कशीट, ठीक है। इस सबसे पहले यहाँ पर देखो कि सबसे पहले अगर आपने मतलब कि अगर आपने दसवीं दिया है, ठीक है, अगर दसवीं पास पे ही आपने दिया है तब तो फिर कोई दिक्कत नहीं, बस दसवीं का आप लोगों को मार्कशीट ये सब कुछ लेकर जाना पड़ेगा, जो भी मार्कशीट हो गया, सर्टिफिकेट हो गया, एसएलसी जो बताया वो सब लेकर जाना होगा। लेकिन आप दसवीं के आगे हायर एजुकेशन जो होता है ना, हायर एजुकेशन, उसमें आप अगर आपने बारहवीं दे दिया है मेरे भाई तो आपको बारहवीं का भी डॉक्यूमेंट लेकर जाना है। बारहवीं के आप लोग क्या लेकर जा सकते हो, यहाँ पर आपको साफ साफ लिखा हुआ है, यहाँ पर देख लो मूल प्रमाण पत्र, यहाँ पर देखो मूल मार्कशीट, ठीक है, यानी कि मार्कशीट आपको लेकर जाना होगा उसका, ठीक है। तो उसका भी मार्कशीट और सर्टिफिकेट और जो भी कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट है वो रख लेना, उतना दसवीं पे ही हो जाएगा। अगर नहीं है सर्टिफिकेट या स्कूल कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मार्कशीट होना बहुत अनिवार्य है, ठीक है। बारहवीं का मार्कशीट आपका होगा, या जो भी दियो, ग्रेजुएशन दियो तो ग्रेजुएशन का, जो भी हायर एजुकेशन दियो वो वो आपको लेकर जाना होगा, ठीक है। वो भी ओरिजिनल, ये नहीं कि सबका फोटोकॉपी नहीं, सबका ओरिजिनल, जो भी अभी तक बताया ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लोग को लेकर जाना है। उसके बाद आगे देखो अगला जो आप लोग का डॉक्यूमेंट लगेगा मेरे भाई, अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति या अन्य पिछड़ा वर्ग या ईडब्ल्यूएस से संबंधित लोगों को मूल जाति प्रमाण पत्र, यानी कि आप लोग को ओरिजिनल मेरे भाई कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है। अगर आप लोग बिलोंग करते हो मेरे भाई ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस से, ठीक है, तो इन सभी को क्या लगेगा मेरे भाई, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। और कास्ट सर्टिफिकेट कैसा होना चाहिए वो भी मैं आप लोग को यहाँ पर साफ साफ क्लियर कर देता हूँ। देखो कास्ट सर्टिफिकेट हाल फिलहाल का होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक दो साल तीन साल पुराना कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाओगे तो फिर रिजेक्ट हो जाएगा। छह महीने का हाल फिलहाल का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, नहीं है तो बनवा लो। और ज़्यादातर मतलब कि आप लोग कोशिश करना क्या कि कास्ट सर्टिफिकेट बनवा रहे हो ना, तो आप लोग क्या बनवा लेना मेरे भाई, सेंट्रल का बनवा लेना कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है। किसका मेरे भाई, सेंट्रल का आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लेना, आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। सेंट्रल का मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर आप लोगों को सेंट्रल के ही मांग दिए जाते हैं, ठीक है, तो इसलिए बोल रहा हूँ कि सेंट्रल का आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा मेरे भाई। आप तो नॉर्मल बिहार सरकार का तो कास्ट सर्टिफिकेट होगा ही, लेकिन उसके अलावा भी सेंट्रल का आप लोग बनवा लोगे तो आप लोग के लिए ठीक रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे हम देखते हैं यहाँ पर अगला जो आप लोग को लगेगा मेरे भाई सर्टिफिकेट, वो है कि एफ यहाँ पर ई ई एस एम और एस एम एस पी और पी डब्ल्यू बी डी के तहत आवेदन करने वाले जो भी हैं उनको भी ओरिजिनल जो भी इनका प्रमाण पत्र होता है वो उनको देना पड़ेगा, ठीक है। तो जो इस कैटेगरी से फॉर्म को फिलअप किए हैं, ठीक है, पी डब्ल्यू बी डी या एम एस पी या ई एम एस से, तो वो उसका ओरिजिनल प्रमाण पत्र लेकर जाइएगा, ठीक है। तो ये इतना अभी तक समझ में आया क्या क्या, और जो उससे अप्लाई नहीं किया उनको वो सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। आप देखो आगे जो आप लोग का डॉक्यूमेंट लगेगा मैं एक बार दिखाता हूँ अच्छे से। ये देखो अगला जो डॉक्यूमेंट है, आवेदन पद के लिए अनिवार्य अनुभव के लिए मूल अनुभव प्रमाण पत्र। देखो कोई अगर फॉर्म फिलअप की हो, अगर आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दियो फॉर्म फिलअप करते समय, ठीक है, तो उस एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को भी आपको लेकर वहां पर जाना है, ठीक है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आप लोग लेकर जाइएगा, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेकर नहीं जाओगे अगर आपने वहां पर डाल दिया फॉर्म फिलअप करते समय तो फिर आपका सिलेक्शन रुक जाएगा। तो वहां पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मांगा गया है वही बच्चा का जिसके एप्लीकेबल है, यानी कि जो बच्चा फॉर्म फिलअप करते समय एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वाला डाला है उसी को, जो नहीं डाला उसको कोई ज़रूरत नहीं है मेरे भाई, ठीक है। तो वो चीज़ है। अब देखो यहाँ पर आगे, यहाँ पर सेवारत कार्मिकों और केंद्र सरकार के कर्मचारियों विभागीय उम्मीदवारों के लिए सक्षम पदाधिकारियों द्वारा जारी मूल एनओसी, ठीक है। अगर आप कहीं जॉब कर रहे हो मेरे भाई, ठीक है, आप लोग कहीं जॉब कर रहे हो, ठीक है, किसी सरकारी आ, मतलब कि कर्मचारी हो, अगर इस फॉर्म में जा रहे हो, इसके लिए आवेदन कर रहे हो, तो आपको एनओसी देना पड़ेगा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जो कि अगर आप लोग कर रहे हो तो ठीक है, नहीं कर रहे हो तो इसको देने की जरूरत है। सब तो बेरोजगार ही आप लोगों को पता है, जितने भी हो सब स्टूडेंट हो, कोई तो काम करते नहीं हो, तो इसका कोई ज़रूरी नहीं है। जो काम कर रहे हैं ऑलरेडी विभाग के अंदर उनके लिए एनओसी देना पड़ेगा, ठीक है, बाकी इनको इसके कोई को देना नहीं है, ठीक है। उसके बाद आगे देखो यहाँ पर ध्यान दे में देखेंगे उपयुक्त सभी दस्तावेज रैली स्तर पर मूल रूप से प्रस्तुत किए जा रहे हैं, उम्मीदवारों द्वारा आवेदन पत्र में दिए गए विवरण के अनुसार ही होंगे। यानी कि जो भी आप लोग सर्टिफिकेट लेकर जा रहे हो, जो आपने एडमिट कार्ड में दिए हो, जब आपने फॉर्म फिलअप करते समय दिए हो, वही सेम टू सेम मैचिंग होना चाहिए। अगर वैसा मैचिंग नहीं होता है तो फिर आप लोग को रिजेक्ट कर दिया जाएगा मेरे भाई, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो यही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है। उसके बाद देखो कि आगे यहाँ पर अगला पॉइंट दो नंबर में क्या बताया गया है कि स्थान रैली का सटीक स्थान पर ऊपर दिए गए परीक्षा केंद्र के स्थान के रेलवे स्टेशन एमसीओ बस में प्र, प्रदर्शित किया गया किया जाएगा, ठीक है। तो ये सब मतलब कि कोई दिक्कत नहीं, परीक्षा केंद्र के स्थान स्थान रेलवे स्टेशन के बारे में बताया गया। उसके बाद देखो यहाँ पर रिपोर्ट का समय कृपया ध्यान दे कि तलाशी और उपस्थिति के प्रयोजनों के लिए रैली स्थल में प्रवेश रिपोर्ट 30 मिनट पहले बंद हो जाएगा। प्रवेश बंद होने के बाद किसी भी उम्मीदवार को रैली स्थल में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दिया जाएगा। देखो मेरे भाई, जो भी प्रवेश का रिपोर्ट दिया गया उसे 30 मिनट पहले, जैसे कि किसी का रिपोर्टिंग टाइम 5 बजे मेरे भाई, तो उनको साढ़े चार बजे के बाद एंट्री बंद कर दिया जाएगा। वो बोले 30 मिनट पहले ही बंद हो जाएगा। कहने का मतलब यही है कि वो चाहते हैं कि सारे बच्चे टाइम पर पहुंचे, ऐसा नहीं कि 5 बजे तक एंट्री नहीं लेंगे, लेंगे, लेकिन वो इंस्ट्रक्शन दे दिए 30 मिनट, तो आपको इनका जो भी इंस्ट्रक्शन दिया गया उनको पालन करना है, आपको टाइम पर पहुंच जाना है, एक दिन पहले ही पहुंच जाना अपने सेंटर पे, और जो भी टाइम बताया गया कि इतना समय पहले पहुंचना तो वहाँ पर पहुंच के आप लोग को लाइन में लग के एंट्री करवा लेना है, ठीक है। उसके बाद अगला देखो, अगला पॉइंट जो बताया गया है, उम्मीदवारों को सलाह दिया जाता है कि वे कम से कम एक दिन पहले रैली स्थान के दौरा करें और अपने स्वयं के लिए अंतिम मिनट की परेशानी से बचने का यात्रा कार्यक्रम से परिचित हो, ठीक है। वही मैं बोला कि एक दिन पहले ही पहुंच जाओ, पूरा चीज़ देख वेख लो, और ये जो झंझट है भाई मैं, सर मेरा लेट हो गया, वो सब नहीं सुना जाएगा, इसलिए ये सब कुछ बताया गया है। देखो, उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे रैली स्थल पर कोई भी मूल्यवान महंगा सामान न लाएं, क्योंकि उसका सुरक्षा जो होगा सुनिश्चित नहीं की जा सकती है, और इस संबंध में नुकसान के लिए भर्ती परीक्षा केंद्र जो होगा वो जिम्मेदारी नहीं होगा। जो भी महंगा सामान लेके जाओगे वो आपका खुद का जिम्मेदारी है, भर्ती कुछ जो करवा रहे हैं जो भी वहाँ के ऑफिसर ऑफिसर उनका कोई जिम्मेदारी नहीं होगा, वो आप लोग अपना समझो और लेना जाना चाहते हो ले जाओ, और ले जा रहे हो तो अपना सेफ्टी से रखो, ठीक है। उसके बाद देखो कि पीडब्ल्यूबीडी के उम्मीदवारों को अटेंडेंट को प्रवेश बिंदु से बाहर जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को बताया गया है। उसके बाद देखो कि शारीरिक कौशल परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को अपना बायोमेट्रिक पंजीयन कराना है और उम्मीदवारों को उनके हित में सलाह दी जाएगी कि वे अपनी उंगलियों को ऐसी कोई सामग्री न लगाए जिससे बायोमेट्रिक की छवि में बाधा उत्पन्न हो, ठीक है। कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि आप लोग जब एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हो, ठीक है, और रनिंग क्लियर कर लेते हो, तो फिर आप लोग को क्या लगेगा भाई, बायोमेट्रिक लगेगा, यानी कि थंब जो होगा आप लोग की उंगली का थंब रिंग जो होगा वो लिया जाएगा। तो उसमें बहुत बच्चे क्या होते हैं वो फेक होते हैं, उसमें कुछ लगा लेते हैं भाई, दूसरे के दूसरे के बदले दूसरे आते हैं देने, तो ऐसे में पकड़े जाओगे तो भाई दिक्कत होगा आगे चल के। तो वही चीज़ बताया गया, जो भी ओरिजिनल कैंडिडेट वही है और अच्छे से बायोमेट्रिक देखा है, हाथ में कुछ फालतू चीज़ नहीं लगा के हैं, ठीक है। तो यही सब बताया गया है। तो अभी तक इतना चीज़ समझ में आ गया। अगला देखो यहाँ पर कि कोविड नाइन्टीन का भी कुछ प्रोटोकॉल दिया गया, उसको आप लोगों को फॉलो करना है। क्या क्या प्रोटोकॉल है वो समझिए। देखिए, सभी उम्मीदवारों के लिए मास्क, फेस कवर पहनना अनिवार्य है, बिना मास्क के फेस कवर के अभ्यर्थियों को रैली में प्रवेश नहीं किया जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग मास्क अपना जरूर रख लीजिएगा। उम्मीदवारों को हालांकि परीक्षा अधिकारियों द्वारा जब भी आवश्यक हो सत्यापन के लिए आ, अपने मास्क को हटाना होगा, ठीक है। यानी कि मास्क लगाए हो कोई दिक्कत नहीं है, जब बोलेंगे वो हटा दो तो आप लोग हटा दीजिएगा, वेरीफाई करने के लिए कि हाँ तुम ही हो, वो शकल मिलाते हैं तब। उसके बाद देख लो, उम्मीदवारों के लिए एक पारदर्शी बोतल में अपना स्वयं का हैंड सैनिटाइजर छोटे आकार का ले जाना चाहिए और उम्मीदवारों को शारीरिक सामाजिक दूरी दूरी के साथ साथ रैली स्तर के अंदर व्यक्तिगत स्वच्छता के कोविड नाइन्टीन के मापदंड का पालन करना है। खास कुछ नहीं है, बस इसमें इसमें ध्यान रखिएगा, मास्क आप लोग लगा ली, ले, रख लीजिएगा। सैनिटाइजर लेना चाहते हो तो लो, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, उसमें आप ज़्यादा कुछ फॉलो करने की ज़रूरत नहीं कि हाँ कोविड का सर्टिफिकेट लगा ये सब वो सब कुछ नहीं, बस आप लोग समझ गए होंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। आप देखो भाई, जिसका एडमिट कार्ड नहीं आया उनको क्या करना चाहिए, तो उनको वेट करना चाहिए, धीरे धीरे करके सारा का एडमिट कार्ड आ रहा है मेरे भाई, ठीक है। अभी मैं आपको बता रहा हूँ, एडमिट कार्ड बहुतों लोगों का आया है, बहुतों का मैसेज भी मेरे पास टेलीग्राम पे आया है। अगर नहीं जुड़े तो जुड़ के आप लोग बात कर सकते हो टेलीग्राम पे, लिंक का डिस्क्रिप्शन में या सर्च कर लीजिएगा टेलीग्राम पे जाके SG STUDY ज्वाइन हो जाएगा, एक चैनल एक ग्रुप है, उसमें ज्वाइन होके आप लोग अपना भाई लोग से बात कर सकते हो जिनका सेम डे होगा, आप जा सकते हो, रैली भर्ती कर सकते हो, ठीक है। तो अभी पता चल चुका है। और देखो उसके अलावा एक चीज़ और, जैसे कि मैंने फ़ोटो बोला ना, फोटो तो एक एडमिट कार्ड पे चिपकाना है, ठीक है, लेकिन फ़ोटो के अलावा कम से कम फ़ोटो रख लेना आप लोग, पाँच से दस फोटो आप लोग एक्स्ट्रा भी रख के ले जाना, ठीक है, तो आप लोग के लिए सही रहेगा। फोटो लगेगा मेरे भाई जहां तक लग रहा है, ठीक है, तो आप लोग को फोटो भी रख लेना है, कम से कम दस फोटो कम से कम आप लोग रख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि फिर बाद में वहाँ फोटो मांगेगा तो फिर दिक्कत वाला चीज़ होगा। तो अपना एडमिट कार्ड, दूसरा एक बार मैं क्लियर कर देता हूँ एक बार फिर से पूरा अच्छे से। पहला आप लोग का एडमिट कार्ड होगा, दूसरा आप लोग का यहाँ पर क्या होगा, एक आइडेंटिटी पहचान के लिए आप लोग क्या रख लेना, अपना वो आधार कार्ड रख लेना, और उसके बाद तीसरा फोटो वोटो अपना रख लेना, ठीक है। उसके बाद चौथा में आप लोग दसवीं की मार्कशीट, उसके बाद सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट के बाद स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, इतना रख लेना। जो दसवीं दिए हो वो इतना ही रख लेना, लेकिन दसवीं के अलावा अगर कोई ने हायर एजुकेशन में बारहवीं दे दिया है तो वो बारहवीं का मार्कशीट, अगर ग्रेजुएशन दिया तो ग्रेजुएशन का मार्कशीट, ये सब आपको रखना होगा, ठीक है। उसके बाद और सबका ओरिजिनल ले जाना है, और ओरिजिनल के साथ साथ मेरे भाई एक एक फोटो स्टेट भी करवा लेना, सबका एक कॉपी करवा के लेकर भी जाना है, इस बात को आप लोग याद रखिएगा, वहां पे लगेगा एक एक फोटो आ, मतलब कॉपी करवा लेना, जितना भी डॉक्यूमेंट बताया हूँ सबका ओरिजिनल और एक एक फोटो कॉपी, और जो भी जाति लगेगा वो जाति का भी फोटो कॉपी, वो सब कुछ का फोटो कॉपी आप लोग लगवा लेना जितना भी मैं बताया हूँ, ठीक है। बाकी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन में आस्क कीजिए, और Second Channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो मेरे भाई, वहाँ भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो हमारे चैनल पर आएगी जैसे यहाँ पे आता है, ठीक है। तो जल्दी से जाओ Second Channel को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को शेयर करो। बाकी हम मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू अपडेट में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।